नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? मुझे आशा है अच्छे होंगे। तो सभी का आपके अपने YouTube channel study with Rameshwar पे स्वागत है। तो आज हम पढ़ने जा रहे बच्चों कक्षा तीसरी हिंदी रिमझिम पाठ्य पुस्तक का पाठ बारहवा, जब मुझको सांप ने काटा। और इसके पहले वीडियो में आपने इस पाठ का वाचन सभी ने देख लिया होगा और समझ भी लिया होगा। तो चलो बच्चों पढ़ते हैं और पाठ को समझते हैं। तो इस वीडियो में हम पाठ को समझने वाले हैं, तो सभी लोग अच्छे से वीडियो को देखेंगे ध्यानपूर्वक, और जहाँ पर जो नया शब्द आ रहा है उसका अर्थ आप लोग नोट कर लेंगे, ठीक है, और प्रत्येक शब्द का उच्चारण समझ लेंगे। तो चलो पढ़ते हैं और पाठ को समझते हैं। एक दिन मैंने अपने अहाते में एक छोटा सा सांप रेंगते देखा। अब इन इस पाठ की जो रचयिता है वो है शंकर, और वो बात बता रहे हैं, ठीक है, कि जब वो छोटे थे, ठीक है, तो रेंगते देखा अहाता। तो वह अहाता मतलब क्या बच्चों? अहाता मतलब होता है आंगन। जैसे हमारे घर के सामने जो जगह होती है ना, उसे हम आंगन कहते हैं, ठीक है। तो एक दिन मैंने अपने अहाते में एक छोटा सा सांप रेंगते देखा। वह धीरे धीरे रेंग रहा था, स्लोली स्लोली कैसे वो रेंग रहा था, ठीक है। तो मुझको देखते ही वह भागा और वहीं पर पड़े हुए नारियल के एक खोल में घुसकर छिप गया। तो जो छोटा सा सांप था उसने देखा कि वहाँ पे एक नारियल के खोल पड़ी थी। नारियल के खोल में, नारियल के खोल मतलब क्या, ना, नारियल का जो कवर होता है उसे नारियल की खोल कहते हैं, ठीक है। तो नारियल के खोल में घुसकर वो छिप गया। मैंने पत्थर का एक टुकड़ा उठाया और उससे नारियल के खोल का मुंह बंद कर दिया और उसे लेकर मैं नानी के पास दौड़ गया। अब देखो वो छोटे बच्चे ने क्या किया बच्चों, कि जो नारियल का खोल था उस नारियल के खोल को एक छोटे से पत्थर से बंद कर दिया उसका मुंह, और इतना ही नहीं तो उस नारियल के खोल को उठाया और नानी के पास ले भी गया। तो देखो बच्चों, ऐसी जो चीज़ें होती है वो खतरनाक हो सकती है, हमारे लिए नुकसानदायक भी हो सकती थी। अगर उस उस ना पत्थर अगर निकल जाता था और सांप अगर बाहर आता था तो क्या हो सकता था, वो काट भी सकता था। तो ऐसी चीज़ें करना जो है नादानी है, ऐसा नहीं करना चाहिए, इसलिए लेकिन यहाँ पर उस बच्चे ने किया। तो हमें ऐसी चीज़ों से, जो भी खतरनाक चीज़ें होती है उससे बचकर रहना चाहिए बच्चों, ठीक है। तो वो नानी के पास दौड़ते हुए चला गया। अब देखो नानी के पास जाने के बाद नानी क्या करती है, ये देखो चित्र में दिख रहा है, ये बच्चा है छोटा सा और उसके हाथ में क्या है, नारियल है का खोल है और उसके ऊपर पत्थर रखा हुआ है। और नानी के पास जाकर मैंने कहा, नानी देखो मैंने सांप पकड़ा है। नानी चीख उठी, सांप? अब ऐसा अगर कि कोई करेगा तो ये सभी लोग अचंभित हो जाएंगे। तो वैसे ही यहाँ पर भी नानी अचंभित हो गई, है ना, सरप्राइज हो गई कि सांप। वो एकदम घबरा गई, डर गई और लगी जोर जोर से चीखने पुकारने। नाना ने सुना तो अंदर दौड़े आए। जब उन्हें पता चला कि नारियल के खोल के अंदर सांप है तो उन्होंने मेरे हाथ से उसे छीन कर दूर फेंक दिया। अब जैसे ही नानी को पता चला, नानी चिल्लाई और अब नाना को बुला लिया। और नाना आए तो उन्होंने देखा कि बच्चे के हाथ में क्या है, नारियल का खोल है और उसमें सांप है। तो उन्होंने तुरंत उस नारियल के खोल को छीन कर दूर फेंक दिया। नन्हा सांप बाहर निकल आया और रेंगता हुआ पास की झाड़ी में गायब हो गया। और जो छोटा सा सांप था उस खोल में, वो क्या हो गया, झाड़ी में चला गया, अदृश्य हो गया। ठीक है, गायब होना, अदृश्य होना। नाना ने मुझसे कहा, खबरदार, फिर कभी सांप के पास मत जाना, सांप बहुत खतरनाक होता है। खतरनाक शब्द हमने इसके पहले वाले पार्ट में भी पढ़ा था। खतरनाक मतलब क्या, जानलेवा। ठीक है, जानलेवा, डेंजरस हो सकता है। तो ऐसी चीज नाना ने उसको समझा दिया। तो फिर देखो आगे क्या होता है, ये देखो चित्र में। तो उसी दिन शाम को मैं एक बर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था। अब यहाँ पे बच्चों देखो, ये बर का मतलब होता है ततैया। ततैया या फिर हम इसे इंग्लिश में कह सकते हैं कोई पॉइजनस इंसेक्ट हो सकता है, है ना, मधुमक्खी ऐसे कुछ हो सकता है, है ना। तो पकड़ने की कोशिश कर रहा था कि उसने काट खाया और ये बर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था। ऐसे अब इस पर से हमें समझ में आ रहा है कि बच्चा थोड़ा शरारती था। बड़ी जोर से दर्द उठा। मुझे दर्द से कराते देखकर नानी ने सोचा कि मुझे सांप ने काट लिया। अब अगर कोई मधुमक्खी या फिर ततैया अगर काट लेती है तो हमें पता है कि कितना दर्द होता है, बहुत पीड़ा होती है। तो वैसे ही बच्चा बहुत जोर जोर से कराने लगा, आवाज़ निकालने लगा। ठीक है, और मैंने दौड़कर नानी को उंगली दिखाई और उन्होंने जल्दी से नाना को पुकारा। तो बच्चे ने क्या किया, नानी के पास गया, नानी को उंगली दिखाई और नाना को पुकार लिया। फिर नाना तुरंत दौड़े आए और मेरी उंगली को देखा और जहाँ बर ने काटा था वहाँ नीला निशान पड़ गया था। जहाँ पे बर ने काटा था, जहाँ बर ने काटा था वहाँ पे कैसा निशान पड़ गया था बच्चों, नीला निशान पड़ गया था। और वह चट मुझे गोद में उठाकर बाहर भागे। अब नाना जी ने क्या किया, जल्दी से, बहुत ही जल्दी से उसको अपने गोदी में उठाया और बाहर की ओर दौड़े।
बाग और धान के खातों, खेतों को पार करके भागते भागते वह अपने घर से दूर एक छोटी सी झोपड़ी के सामने जाकर रुके। और अपने घर से जैसे निकले हो तो जो भी रास्ते में बाग और खेत थे उसको पार करके वह एक झोपड़ी के सामने जाकर रुके बच्चों। और वहाँ पहुँचते ही उन्होंने आवाज़ लगाई। क्या आवाज़ लगाई देखते हम। तो आवाज़ लगाई तो एक बूढ़ा आदमी बाहर निकला। वह सांप के काटने का मंत्र जानता था और नाना ने उससे कहा, इस बच्चे को सांप ने काट लिया है, इसकी झाड़ फूक कर दो। अब बच्चों, वैसे देखा तो बच्चे को सांप ने काटा था क्या? नहीं, बच्चे को एक बर ने काटा था। लेकिन नाना ने कुछ देखा नहीं, कुछ पूछा नहीं और तुरंत वह झाड़ फूक वाले आदमी के पास लेके गए। अब वैसे तो अस्पताल में लेके जाना चाहिए, है ना, लेकिन वो झाड़ फूक वाले आदमी के पास लेके गए। तो बूढ़ा मुझे झोपड़ी में ले गया। जो बूढ़ा आदमी था वह बच्चे को झोपड़ी में ले गया। वो मेरी उंगली देखी और बोला, चुपचाप बैठो, हिलना डुलना मत। फिर पीतल के बर्तन में पानी लाया और मेरे सामने बैठकर मंत्र पढ़ने लगा। मैं चाहता तो बहुत था कि उस बूढ़े को बता दूं कि मुझे सांप ने नहीं बर ने काटा है, लेकिन बच्चे को कोई मौका ही नहीं मिल रहा था कि कुछ बता दे, है ना। तो पर मेरे नाना मुझे कसकर पकड़े रहे और मुझे बोलने ही नहीं दिया। और जैसे ही मैं कुछ कहने को मुंह खोलता तो वह डांट कर कहते, चुप। डर के मारे मैं चुप हो जाता। हमारे पीछे पीछे हमारी नानी भी कई लोगों के साथ वहाँ आ पहुँची और सब लोग उदास खड़े देखते रहे। और क्योंकि सभी लोगों को, को पता ही नहीं था कि बच्चे को सांप ने काटा कि बर ने, तो सभी लोग उदास होकर देखने लगे। उदास मतलब निराश होकर, है ना। तो सभी लोग दुखी होकर देखने लगे कि बच्चे को सांप ने काट लिया। लेकिन तब तक क्या हो गया था, जो बच्चे की उंगली का जो दर्द था वो जा चुका था। तब तक बच्चे की उंगली का जो दर्द था वो जा चुका था। फिर भी मुझे वहाँ ज़बरदस्ती बैठकर झाड़ फूक करवानी पड़ रही थी। कुछ मिनट बाद बूढ़ा आदमी उठा। उसने उसी बर्तन के पानी से मेरी उंगली धोई और मुझे पिलाया भी। और उसने मुझे बोलने से मना कर दिया ताकि दवा का पूरा असर हो, और मुझे बिल्कुल बोलने नहीं दे रहा था क्योंकि दवा का असर कम ना हो इसलिए। फिर वह नाना से बोला, जय हो भगवान की, अब बच्चा खतरे से बाहर है, अच्छा हुआ आप समय रहते मेरे पास ले आए।
जब बड़े जहरीले सांप ने काटा था। सब लोगों ने बूढ़े को उसके अद्भुत इलाज के लिए, अद्भुत मतलब क्या, एक अनोखा इलाज, अनोखा अलग है ना, एक अलग प्रकार का जो इलाज किया था उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिया। और घर लौटने के बाद नाना ने उसके लिए बहुत सारी चीज़ें भेंट में भी भेजी। और जैसे घर पे आ गए नाना जी तो उन्होंने उस बूढ़े आदमी के लिए बहुत सारी चीज़ें भेंट में भी भेज दी, मीन्स गिफ्ट कर दिया। तो मैं इस तरह से, लेकिन सच में तो वैसे बच्चे को सांप ने काटा ही नहीं था। सांप ने काटा था क्या बच्चों? नहीं, एक बर ने काटा था, ततैया ने काटा था। तो मुझे आशा है कि सभी बच्चों को ये पार्ट जो है समझ में आया होगा और भी वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आने वाले आप वीडियो की आपको फिर नोटिफिकेशन मिलते रहेंगी। धन्यवाद।